जय हिंद दोस्तों, BAHUBALI DEFENCE ACADEMY SIDHI। आज मैं आप लोगों के SSC GD का 2022-23 में जो अभी फ़िलहाल पेपर चल रहा है, आज मैं उन सभी क्वेश्चन को कराऊंगा जो 13 जनवरी में क्वेश्चन आए हुए हैं। फर्स्ट शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट और थर्ड शिफ्ट और फोर्थ शिफ्ट, यानी चारों शिफ्ट के सभी क्वेश्चन मैं कराऊंगा। GK-GS के जितने भी क्वेश्चन हैं, और इसके बाद मैं और 100 क्वेश्चन बताऊंगा आपको जो आगे आने वाले हैं, क्योंकि जो मैं इसके पहले क्वेश्चन बनाया था उसके भी क्वेश्चन आए थे और जो आगे हैं तो भी क्वेश्चन आएंगे। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग क्वेश्चन को देख लेंगे और अच्छे से देख लेंगे, चाहे जो भी क्वेश्चन होंगे पूरे के पूरे क्वेश्चन आपको पढ़ना है, चाहे जो भी क्वेश्चन दिए होंगे, ठीक है। तो हमेशा इतना ध्यान रखिएगा कि आपको पूरी वीडियो देखना है और अपमान का बदला लड़ाई से नहीं, सफलता हो, होकर लिया जाता है, ठीक है। और फिर मैं एक बात कह दूं कि अगर जो लोग जिनसे कुछ क्वेश्चन आते हैं, कुछ क्वेश्चन नहीं आते, अगर आपको उसमें निराशा होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पहले लोग मजाक उड़ाएंगे, फिर लोग साथ छोड़ेंगे, फिर विरोध करेंगे, फिर वही लोग कहेंगे कि हम, हम तो पहले से ही जानते थे कि तुम कुछ लाइफ में कुछ बड़ा करोगे, ठीक है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि लाइफ में सबसे बड़ी खुशी उस काम को करने में है जिसे लोग कहते हैं तुम नहीं कर सकते हो। फिर इसके बाद आ जाते हैं, देखे लेते हैं कि अब जो दिया हुआ है इसमें से जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया है, तो मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। अब चलते हैं, अब मैं स्टार्ट करता हूं, जो कि चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन को कि क्वेश्चन किस प्रकार से आए हुए थे, जो कि SSC GD में जो भी क्वेश्चन आए हुए हैं सारे के सारे क्वेश्चनों की मैं बात करूंगा। तो इसमें से आप लोग देख लीजिएगा कौन सा क्वेश्चन कहां से किस प्रकार से दिया हुआ है, ठीक है। तो जो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है तो इसमें बोला है कि उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है, ठीक है। जितने भी राज्यपाल हैं, ठीक है, मुख्य और मुख्यमंत्री हैं, इन सभी हर राज्यों का आपको लोगों को जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। कहीं से भी पूछा जा सकता है, देश से भी पूछा जा सकता है, विदेश से भी पूछा जा सकता है। तो उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है, तो आनंदीबेन पटेल हैं, ठीक है। तो सभी राज्यों को आप लोग देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ है इसमें दिया मौर्य वंश के अंतिम शासक कौन थे। मौर्य वंश के अंतिम शासक कौन थे? बृहदत्त थे। कौन थे? बृहदत्त थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बस्तर का विरोध विद्रोह कब हुआ? बस्तर का विद्रोह कब हुआ? तो 1910 में हुआ। किसमें हुआ? 1910 में हुआ। अब बड़ा क्वेश्चन कर लेते हैं ताकि आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो।
ठीक है, अगर आपको कहीं दिक्कत जाती है बेझिझक आप कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कुद नृत्य कहाँ का लोक नृत्य है? तो नृत्य के बारे में मैं आपको बताया था कि सारे क्वेश्चन नृत्य के जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी क्वेश्चनों को आप लोग देख लीजिएगा, आपसे कहीं एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो हर शिफ्ट के क्वेश्चन की मैं बात करूंगा, जो क्वेश्चन आए हुए हैं, जो लोग वीडियो देखते होंगे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी लोगों तक जानकारी यह प्राप्त हो सके। तो कुद नृत्य कहाँ का लोक नृत्य है? तो यह जम्मू और कश्मीर का है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? द्वितीय पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? तो यह था 1956 से 1961 का। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार दूसरी सबसे कम, कम साक्षरता किस राज्य में है? तो अरुणाचल प्रदेश में है। तो सारे क्वेश्चन मैं पढ़ के बता देता हूं, आप लोग इन सभी टॉपिकों से आप लोग देख लीजिएगा एक बार। अगर आप एक बार देख लेंगे तो आपको कहीं किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। खाना पकाना कौन सा परिवर्तन कहलाता है? रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। अगला है, भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई थी? भारतीय ओलंपिक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1927 ईस्वी में हुई थी, 1927 में। और अगला है, 1950 में संविधान लागू होते समय क्या शामिल नहीं था? मौलिक कर्तव्य शामिल नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब की गई थी? 1 अक्टूबर 1937, फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के रूप में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थिर, स्थिरता के साथ विकास कौन सी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था? चौथी पंचवर्षीय का उद्देश्य था। पीएम स्वनिधि योजना के ऊपर प्रश्न, तो 1 जून 2020 को मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग और अर्बन अफेयर्स था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएम स्वनिधि योजना के ऊपर प्रश्न था 1 जून 2020, 1 जून 2020, 1 जून 2020। देखे लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, 2018 एशियाई गेम्स की थीम्स क्या थी? Energy of Asia. अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 में, 2020 में आप क्वेश्चन को सही से पढ़ लीजिएगा। 2022 में किस अभिनेता को पश्चिम बंगाल में एमपी लोकसभा सदस्य बनाया गया? शत्रुघ्न सिंह को, शत्रुघ्न सिंह को। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में माइक्रो फाइनेंस किसके नियंत्रित किया जाता है? भारतीय reserve bank RBI. Next question है, नागालैंड का सेकेरनेई फेस्टिवल किसने कितने दिन तक मनाया जाता है? नागालैंड का सेकेरे सेकेरनेई फेस्टिवल कितने दिन तक मनाया जाता है? दस दिनों तक मनाया जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईडन गार्डन क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? कोलकाता में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली का मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल। हरित क्रांति कहाँ शुरू हुई थी? भारत में। वर्तमान में सीबीएसई के अध्यक्ष कौन है? निधि छिब्बर। राष्ट्रीय आय कैसे एग्जात की जा एग्जात की जाती है? N N P M P, G N P और डिपार्ट डिपार्टिशन डिपार्टिएशन हाउस। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉलीबॉल में नेट की ऊंचाई कितनी होती है? दो दशमलव तैंतालीस मीटर पुरुष और दो दशमलव चौबीस मीटर महिला। नेक्स्ट है, सोडियम धातु को किसने किसमें रखा जाता है? केरोसिन। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत भारत में पुरुष साक्षरता दर क्या थी? बयासी दशमलव चौदह परसेंट। सोनल माल सोनल मान सिंह का संबंध किस नृत्य से है? भारतनाट्यम और ओडिसी से। एमर्स एक्ट कब आया था? 1878 में। आईपीएल 2023 में सबसे महँगा खिलाड़ी किसने खरीदा था? पंजाब किंग्स ने। नेक्स्ट है, वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखे लेते हैं। पचास का नोट किस रंग का है? तो ब्लू। ये बहुत सारे क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं इससे और बहुत सारे क्वेश्चन बनाए जा चुके हैं, इसको देख लीजिएगा आप। फीफा से संबंधित प्रश्न, फीफा से संबंधित प्रश्न भी आप लोग देख लीजिएगा, फीफा से बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं। अगला नेक्स्ट है, विश्व की सबसे लंबी स्थलीय सीमा वाले देश का क्या नाम है? कनाडा। तात्या टोपे का वास्तविक नाम क्या है? रामचंद्र पांडुरंग। वर्तमान में F S S A I के अध्यक्ष कौन है? रीता तेवतिया। अगला है, दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने ब्राह्मणों पर जजिया का लगाया था? जजिया कर लगाया था फिरोज शाह तुगलक ने। और कुतुब मीनार का पुनर्निर्माण पुनर्निर्माण किसने करवाया था? इल्तुतमिश ने। इतिहास से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, इतिहास के भी पढ़ लीजिएगा। प्रथम बौद्ध संगीति कहाँ पर हुई थी? राजगिरी। अनुच्छेद एक सौ चौदह किससे संबंधित है? विनियोग विधेयक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैटेलाइट फोन से कौन राष्ट्रीय उद्यान अवार्ड है? काजीरंगा। 10, 11, 12 जनवरी को पूछे गए सभी शिफ्टों के सभी प्रश्नों का संकलन है, इसमें से आप लोग देख लीजिएगा। ये मैं पिछले वीडियो में बता भी चुका हूँ और जो नए लोग देखते होंगे वो लोग भी देख लेंगे और जो लोगों का आगे पेपर होगा वो लोग भी देख लेंगे, क्योंकि जो क्वेश्चन है तो क्वेश्चन को दोहराया जा रहा है। ठीक है, तो क्वेश्चन को दोहराया जा रहा है तो आप लोग बड़े गौर से देखिएगा। आपको कहीं अगर कोई दिक्कत होती है तो बेझिझक आप पूछ सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, इसमें से दिया है, देख लेते हैं जो भी दिया है, जो भी क्वेश्चन दिया हुआ है उन क्वेश्चनों के बारे में मैं बात कर लूँगा। ठीक है, अगर आपको कहीं से कोई दिक्कत होती है तो बेझिझक आप बात कर सकते हैं। ठीक है, भारत का उत्तरी बिंदु क्या है? तो इसमें भारत का उत्तरी बिंदु क्या है? इंदिरा कोल। और सरहू त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? झारखंड। और विश्व का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कौन सा है? तो King Fahd International Airport, Saudi Arab. ठीक है, अगले नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट जो दिया हुआ है, नेक्स्ट को भी देखे लेते हैं। दिया है पेरियार नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? केरल। यूक्रेन राष्ट्रपति कौन है? जेलेंस्की। ये तो आपको पता ही होगा कि यूक्रेन में भी युद्ध चल रहा था। सारे युद्धों को आप पढ़ लीजिएगा कौन कौन से है, क्योंकि भारत में इतने सारे कितने सारे लोगों को बुलाया गया था, जो कितने लोग भारत के, कितने लोग यूक्रेन में पढ़ने गए थे। तो ये सारी सभी जानकारियाँ आप लोग ले लीजिएगा करंट में, क्योंकि कुछ भी पूछा जा सकता है। तुलसी का वैज्ञानिक नाम, ये सारी चीज़ें मैं आपको पढ़ा भी चुका हूँ एक बार। अगला नेक्स्ट जो दिया है, एम पी जी वाई की फुल फॉर्म क्या होता है? प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना। इससे फुल फॉर्म आप लोग प्रधानमंत्री योजना या लाडली योजना, ये सारी चीज़ों को आप लोग पढ़ लीजिएगा। और पानीपत का तीसरा युद्ध कब लड़ा गया था? उन्नीस सत्रह सौ इकसठ। और पलामू वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो झारखंड में। तो ये सारे क्वेश्चन आपको बता बताए जा चुके हैं। तो फीफा मैं बता चुका हूँ, फीफा इसके पहले भी दिया था, फीफा इसमें भी दिया है। तो फीफा के सभी क्वेश्चन को आप लोग अपने हिसाब से देख लीजिएगा। जो भी क्वेश्चन होगा, अगर आपको डाउट लगता है तो मैं एक वीडियो बना के डाल दूंगा। फीफा वर्ल्ड कप 2022 में गोल्डन बूट का अवार्ड किसने जीता था? और किलियन एम्बापे ने।
और नेशनल बोटनिकल रिसर्च केंद्र कहाँ स्थित है? तो लखनऊ। तो सारे क्वेश्चन आप लोग पढ़ लीजिएगा। अगर आपको कहीं से किसी भी प्रकार का डाउट होता है, कोई दिक्कत होती है, बेझिझक आप पूछ सकते हैं। हरिहर हरिहर बुक्का का संबंध किस वंश से है? संगत वंश से है, विजयनगर में है। चर्च में लोगों के एक समूह द्वारा कौन सा गीत गाया गया था? कोयर, कोरसा। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखे लेते हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो कृष्ण राष्ट्रकूट वंश ने। सोन नदी का सोन नदी का सोर्स क्या है? अमरकंटक है। डेविस कप का संबंध किस खेल से संबंधित है? टेनिस से है। तो अगला देखे लेते हैं नेक्स्ट, भारत भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजिनी नायडू थी। विटामिन डी की कमी से विटामिन क्वेश्चन आप लोग पढ़ लीजिएगा, सभी क्वेश्चन को क्लियर कर लीजिएगा। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स होता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानीपत का द्वितीय युद्ध कब लड़ा गया? 1956 में। और इमरजेंसी के इमरजेंसी के समय कौन से आर्टिकल खत्म नहीं होते हैं? तो ये होते हैं 20 और 21। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, विराट कोहली को क्रिकेट ऑफ द ईयर पुस्तक से सम्मानित कब किया गया था? 2018 में। जीएसटी से संबंधित संशोधन कौन सा था? एक सौ बाईसवां संशोधन था। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2000 के नोट पर किसका चित्र बना हुआ है? तो मंगलयान का बना हुआ है। और काला घोड़ा महोत्सव कहाँ कहाँ मनाया जाता है? महाराष्ट्र में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैप्पी नेशन इंडेक्स 2020 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ था? एक सौ छत्तीसवां। सी ओ पी सत्ताईस बैठक का आयोजन कहाँ लिया गया था? इजिप्ट में लिया गया था। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीला ग्रह किसे कहा जाता है? पीला ग्रह शनि बृहस्पति को कहा जाता है। जनजाति नृत्य महोत्सव कहाँ आयोजित किया गया था? छत्तीसगढ़ में। प्राण व दैहिक दैहिक स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में है? 21 में है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोट का मैं बता चुका हूँ, नोट का कई बार पूछ चुका है तो आप लोग इसको देख लीजिएगा, नोट का कहीं से भी क्वेश्चन मिलता है तो। और मोहिनीअट्टम किस राज्य से संबंधित है? केरल से। कुचिपुड़ी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? आंध्र प्रदेश से। बैडमिंटन में कितने अंक अंकों का खेल होता है? इक्कीस अंकों का खेल होता है। और 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक महिला साक्षरता दर किस राज्य की थी? केरल की थी। सिविल सेवा में शामिल होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? सत्येंद्र नाथ टैगोर थे। ये सारे क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ, इसके पहले वीडियो में भी बता चुका हूँ। और शिवरात्रि कौन से हिंदी हिंदी महीने में आती है? फाल्गुन महीने। और मेघालय के राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए थे? बी डी मिश्रा नियुक्त किए गए थे। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ाद भारत की प्रथम जनगणना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। राष्ट्रपति को किस प्रक्रिया द्वारा हटाया जा सकता है? महाअभियोग द्वारा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में वर्तमान समय में भारत के शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान प्रधान। और प्रथम पंचवर्षीय योजना कब हुई शुरू की गई थी? उन्नीस सौ इक्यावन में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में अनुच्छेदों की कुल संख्या क्या है? उन्नीस सौ तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद से संबंधित प्रश्न संविधान का अंतिम अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे। हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल कौन है? राजेंद्र राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन का रासायनिक नाम थायमीन है? Vitamin B B A B one. और प्रत्येक राज्य में ग्राम स्तर मध्यवर्ती स्तर पर पंच, पंचायत गठन से संबंधित आर्टिकल कौन सा है? तो दो सौ तैंतालीस ए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर को खेत में किस रूप से प्रयोग किया जाता है? जैविक खाद। उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में किस नृत्य नृत्यांगान को पद्म श्री मिला था? तो सोनल मानसिंह को। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्य सेन का संबंध किस खेल से है? तो बैडमिंटन से। किस धातु पर हरे रंग की परत चढ़ाई जाती है? तांबे के पर्वत बर्तन पर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से कौन जोड़ता है? तो पनामा नहर। और चित्र स्वामी स्टेडियम कहाँ स्थित है? बेंगलुरु, कर्नाटक। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीर्ष चार टीम रैंकिंग। अर्जेंटीना विजेता, फ्रांस दूसरा, क्रोएशिया तीसरा और मोरक्को चौथा। और गोल्डन बूट अवार्ड के किलियन एम्बाप्पे फ्रांस और गोल्डन बॉल पुरस्कार लियोनेल मेसी अर्जेंटीना। और FIFA young players award Enzo Enzo Fernandez Argentina. Golden glove और अवार्ड एमिलियानो मार्टिनेज और अर्जेंटीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील नदी है। दो हज़ार उन्नीस में किस अनुच्छेद को संविधान से हटाया गया था? अनुच्छेद तीन सौ सत्तर तथा पैंतीस ए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जल शक्ति योजना कब शुरू की थी? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस दो हज़ार उन्नीस। अनुच्छेद चौदह किससे संबंधित है? समानता व समानता का। निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन कौन है कौन है जिसका नाम देवनाम प्रियदर्शी था? मौर्य राजा अशोक, मौर्य राजा चंद्रगुप्त मौर्य, गौतम बुद्ध और भगवान महावीर। ये नंबर हो जाएगा इसका आंसर।
चाबी है कहाँ?
काहे चाबी?
गाड़ी की।
गाड़ी हम लेके जाएंगे।
कहाँ?
हैं?
कहाँ
काम है हमारा। हाँ अब वीडियो बना रहे हो, इसको बंद कर दो।
अब इसमें से देखे लेते हैं जो नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन अब आ गए हैं। ये क्वेश्चन आपको सभी हर जगह आपको मिलेंगे क्वेश्चन, तो आप लोग घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसमें सारे के सारे क्वेश्चन को मैं आपको डाउट क्लियर करूंगा। इसमें निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन कौन है जिसका नाम देवनाम प्रियदर्शी भी था? मौर्य राजा अशोक, मौर्य राजा चंद्रगुप्त मौर्य, गौतम बुद्ध और भगवान महावीर। तो इसका आंसर हो जाएगा मौर्य राजा अशोक। कौन हो जाएगा? मौर्य राजा अशोक। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी उद्योग के लिए कच्चा माल किससे किससे मिलता है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा गन्ने से। और मधुमक्खी पालन को बढ़ावा देने के लिए शुरू की गई केंद्रीय योजना का क्या नाम है? राष्ट्रीय मधु मधुमक्खी पालन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, चमकीला ग्रह किसे कहा जाता है? शुक्र को। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्डन डोमार मॉडल कब लागू किया गया? तो उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का कहाँ आयोजित किए गए? तो गुजरात में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सौ पाँचवा संशोधन किससे किससे संबंधित है? तो राज्य सूची प्लस पिछड़े वर्ग से। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो देखे लेते हैं सभी बड़ा क्वेश्चन करके देखे लेते हैं आपको ताकि डाउट ना हो। इसमें से जो क्वेश्चन दिए हुए हैं देख लीजिए क्या दिया हुआ है। राज्यपाल की नियुक्ति किस आर्टिकल से संबंधित है? तो आर्टिकल 155। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय राज्य तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा है? तो त्रिपुरा। और ब्रेल दिवस कब मनाया जाता है? चार जनवरी को। अनुच्छेद सत्रह किससे संबंधित है? अस्पृश्यता के उन्मूलन से। नेक्स्ट है, सरहुल फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? झारखंड। अगला क्वेश्चन है, पादप कोशिका में क्या पाया जाता है? हरित लवक। अगला है, सत्रिया नृत्य किस राज्य से संबंधित है? असम से। सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है? भारत। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य क्या था? साक्षरता दर बढ़ाना। अगला है, ऋग्वेद में किसने सूत्र हैं? एक हज़ार अट्ठाईस। स्वदेशी आंदोलन का सबसे ज़्यादा प्रभाव किस राज्य पर पड़ा? बंगाल। अगला है, रस्सी बनाने में किसका प्रयोग होता है? सेरेदार फसलें और जूट और पटसन और कपास का। विदेशी वस्तुओं का मूल्य बढ़ाने वाले कारक का नाम है कस्टमाइज कस्टमर्स ड्यूटी। और राज्यसभा के पास कौन से विधेयक की शक्ति नहीं होती है? तो धन विधेयक की। युवाजन युवाजन श्रमिक रायु रथु रायथू कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष कौन हैं? तो वाई एस जगनमोहन रेड्डी। अगला है अंग्रेजों के अवध पर कब्जा किस वर्ष किया था? तो एक मार्च अठारह सौ अंठावन कलिंग कैंपबेल कैंपेबल। और महात्मा बुद्ध से संबंधित प्रश्न, अब महात्मा बुद्ध से संबंधित प्रश्न देखे लेते हैं क्या दिया हुआ है। प्राथमिक क्षेत्र में आने वाले विषय कच्चा माल और कृषि, वानिकी, पशुपालन, मत्स्य पालन और मुर्गी पालन, खनन, उत्खनन। और मैरी काम किस राज्य से संबंधित है? मणिपुर से। मेघालय की कौन सी पहाड़ियों में वर्षा हो, होती है? मोसीनाराम। और शोभना ना, नारायण किससे संबंधित है? कथक नर्तकी गुरु बिरजू महाराज। और नई लोकसभा को किसने समय कितने समय तक भंग नहीं किया जा सकता है? पाँच साल। कौन सी फसल रबी और खरीफ दोनों में हो, होती है? अरंडी। निशा गांधी फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? केरल। फेस्टिवल का भी आप क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा, कौन कौन से फेस्टिवल कहाँ कहाँ मनाए जाते हैं, तो सभी पढ़ लीजिएगा ताकि ये क्वेश्चन आपको डाउट ना हो। सगा दावा सगा दावा नामक उत्सव किस राज्य से संबंधित है? सिक्किम। जब अगला है, जब बेरियस क्लोराइड के विलयन में सोडियम सल्फेट का विलयन मिलाया जाता है तो सफ़ेद अपक्षेप किसके कारण होता है? बेरियम सल्फेट के कारण। अगला है टीन का अयस्क क्या है? Barium sulphate. अगला 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में सबसे कम साक्षरता दर है? बिहार। अगस्त 2022 में वैज्ञानिक व औद्योगिकी अनुसंधान परिषद सीएसआईआर की प्रथम महिला महानिदेशक कौन बनी? नल्लाभुक नलम्भी कलाइसेबी कलाई सेल्वी। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2022 में किसने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रूप में मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी? Yogi Adityanath. Start up India पहल किस मंत्रालय मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी? वाणिज्य व उद्योग मंत्रालय। 2022 में महाराष्ट्र के लिए शिवसेना के राज्यसभा सदस्य किसे चुना गया? संजय राउत संजय राउत। वयस्क वयस्क में कितने पोषण तत्वों का होना जरूरी है? छः। हिंदू मुस्लिम समझौते किस कांग्रेस अधिवेशन में हुआ? 1916। भारत के वर्तमान महान्यायवादी कौन हैं? आर वेंकटरमण वेंकटरमण।
बीसीसीआई का फुल फॉर्म क्या है? भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड। Chandragupta Maurya के सिक्के पर किसका चित्र था? दे, देवी देवताओं और प्राचीन कथाओं, सूर्य चंद्रमा। मौलिक कर्तव्य किस प्रधानमंत्री के समय शुरू किए गए? इंदिरा गांधी। यू उन्नीस पुरुष क्रिकेट टीम के कोच कौन है? ऋषिकेश कनितर कर कनित कनितकर। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना कब आरंभ की गई? उन्नीस सौ इक्यावन। आज के चारों शिफ्ट के आधार पर कल का संभावित प्रश्न पेपर, अब आगे आपको क्वेश्चन मिलेंगे तो आप लोग देख लीजिए। जो अब इसके बाद क्वेश्चन आपको मिलेंगे, संभावित क्वेश्चन सभी मिलेंगे आपको, देख लेते हैं। जो इसमें से क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा, पूरे के पूरे क्वेश्चन आपको दिखाए जाएंगे, पूरे क्वेश्चन आपको बताए जाएंगे कौन से क्वेश्चन कहाँ से हैं। ठीक है, देख लेते हैं। विश्व में ऊन का सबसे बड़ा उत्पादन देश कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया है, चीन है, अर्जेंटीना है, न्यूजीलैंड है। तो ए नंबर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाएगा? ए नंबर आपका हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट दिया निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला वायसराय था? लॉर्ड कॉर्नवालिस, पिट और लॉर्ड कैनिंग और रॉबर्ट क्लाइव। तो इसका क्या हो, इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा कि लॉर्ड कैनिंग। क्या हो जाएगा? लॉर्ड कैनिंग। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने सन महात्मा गांधी ने महात्मा गांधी ने सन 1930 में सिविल अवज्ञा आंदोलन कहाँ से आरंभ किया था? साबरमती आश्रम, अहमदाबाद और पोरबंदर और दांडी। क्या हो जाएगा? साबरमती आश्रम से। कहाँ से? साबरमती आश्रम से। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो आप लोग पूरा क्वेश्चन को देखिएगा ताकि आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो, ना कहीं पे डाउट हो। तो इसमें दिया भारत राष्ट्रीय कांग्रेस के कहाँ पर आयोजित आयोजित बरसी सत्र में पूर्ण स्वराज का संकल्प अपनाया गया था? तो मुंबई, लाहौर, कलकत्ता, मद्रास। तो इसको हो जाएगा लाहौर में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान अपनाया गया था 26 जनवरी 1950 को, 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास और 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी, 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। निर्वाचन मंडल द्वारा, भारत की जनता द्वारा, संविधान सभा द्वारा और संविधान द्वारा। तो ऑप्शन नंबर सी संविधान सभा द्वारा। क्या हो जाएगा? संविधान सभा द्वारा।
अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा किसे कहा था? तो ऑप्शन नंबर सी, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, शोषण के विरुद्ध का अधिकार, समानता का अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में दल रहित लो, लोकतंत्र का प्रस्ताव किसने रखा? जयप्रकाश नारायण ने, महात्मा गांधी और विनोबा भावे, एस ए डांगे ने। तो ए नंबर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण, जयप्रकाश नारायण ने। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है देखे लेते हैं। कौन सा sugar bowl bowl of the world के रूप में जाना जाता है? तो क्यूबा, भारत, ब्राजील, यूएसए। तो ए नंबर हो जाएगा क्यूबा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में अवस्थित है? Asia, Europe, Africa, Australia. C number Africa. Peru की राजधानी है मास्को, पेरिस, लीना, कीवा। तो हो जाएगा लीमा। अगला क्वेश्चन है, चेरनोबिल परमाणु संयंत्र जो अब बंद है कहाँ है? बी नंबर हो जाएगा यूक्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर सबसे अधिक तप्त गर्म स्थान स्थान कौन सा है? तो हैथ, क्या हो जाएगा? Death Valley, California, Al Al Azizia, Libya, Jacobabad, Pakistan, Atacama, Peru. तो बी नंबर हो जाएगा अल अजीजिया, लीबिया। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, जयार का पुराना नाम था Benin, Liberia, Congo, Sierra Leone. तो सी नंबर हो जाएगा ऑप्शन, तो इसका ए बी सी, यहाँ पे सी होना चाहिए, तो कांगो। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें से देख लेते हैं। तो श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? गेहूं उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से, रजत क्रांति से, मत्स्य उत्पादन से। बी नंबर हो जाएगा दुग्ध उत्पादन से। क्या हो जाएगा?
दुग्ध उत्पादन से। निम्नलिखित में से कौन सा सी पंचवर्षीय योजना सही नहीं है? प्रथम उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, द्वितीय उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ, द्वितीय उन्नीस सौ इकसठ से छाछठ, चतुर्थ उन्नीस सौ छाछठ से इकहत्तर, डी नंबर उन्नीस सौ छाछठ से इकहत्तर। आत्मनिर्भर किसका मुख्य उद्देश्य था? चौथी योजना, सातवीं योजना और तीसरी योजना, छठी योजना। तो छठी योजना। तो अंटार्कटिक अम्ल टैक्टिक दही खट्टा होता है क्योंकि उसमें मौजूद होता है टार्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, एसिटिक अम्ल और एक, एक्जेलिक अम्ल। तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर टाइट्रिक अम्ल। क्या हो जाएगा? टाइट्रिक अम्ल। अश्रु गैस होती है क्लोरोपिन, कार्बोनिक, कार्बोनिल और कोलाराइट और नाइट्राइस, नाइट्रस ऑक्साइड और ब्लीचिंग पाउडर। तो ए नंबर हो जाएगा क्लोरोपिन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, महावीर स्वामी महावीर पुस्तक किसको दिया था? सर्वोत्तम मुक्केबाज को, सर्वोत्तम पहलवान को, सबसे अच्छा फुटबॉलर को, खिलाड़ी को, अहिंसा और बढ़ावा देने के लिए। तो सर्वोत्तम पहलवान को। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य कार्य के लिए दिया गया? भौतिकी, औषधि, अर्थशास्त्र, साहित्य। तो इसका सी नंबर हो जाएगा अर्थशास्त्र। किसी भारतीय वैज्ञानिक को नाम के नोबेल पुरस्कार बल्कि भारत रत्न भी प्राप्त करने का गौरव मिला। Doctor Homi Bhabha, doctor J B Bose और डॉक्टर सी वी रमन और डॉक्टर विक्रम साराभाई। तो option doctor C V Raman. अगला क्वेश्चन है, किस देश का राष्ट्रीय पशु पवित्र गाय है? इंडोनेशिया, भूटान, भारत, नेपाल। तो नेपाल। कच्चे फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? ईंधन का, ऑक्सीजन का, एसिटिक एसिटिलीन का, मीथेन का। तो एसिटिलीन का। कच्चे फलों को पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? एसिटिलीन का।
आर्यभट्ट उपग्रह का प्रक्षेपण कहाँ से लिया गया, कराया गया था? भारत, अमेरिका, जापान, सोवियत संघ। तो डी नंबर हो जाएगा सोवियत संघ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जर्मन सिल्वर एक मिश्र धातु है, कॉपर, निकल और सिल्वर का, सिल्वर कॉपर और एल्यूमिनियम का, जिंक कॉपर और निकल का, जिंक सिल्वर और कॉपर का। सी नंबर हो जाएगा जिंक कॉपर और निकल का। डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय स्थित है पेरिस फ्रांस में, जिनेवा स्विट्जरलैंड में, वाशिंगटन यूएसए में और लंदन यूके में। तो बी नंबर हो जाएगा जिनेवा में। संयुक्त राष्ट्र संघ का पहला महासचिव डैग हैमरशोल्ड और त्रिग्वेली त्रिग्वेली यूथांट और डॉक्टर कुर्ट वाल्डेहिम। तो बी नंबर हो जाएगा त्रिवेणी त्रिवेणी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? मौर्य, गुप्त, कुषाण और कर्ण। तो हो जाएगा मौर्य। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन कौन है जिसका नाम देवनाम प्रियदर्शी भी था? मौर्य राज अशोक, मौर्य राज चंद्रगुप्त मौर्य, गौतम बुद्ध और भगवान महावीर। क्या था? भगवान महावीर। तो ए नंबर हो जाएगा मौर्य राजा अशोक। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू ने नहीं लिखी है? तो डिस्कवरी ऑफ इंडिया और माई एक्स एक्सपेरिमेंट्स विथ ट्रूथ और एंटोबायोग्राफी और glimpses of world history. B number हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से यूथ जोड़े गए मिलन का गठन मिलान मिलान गलत ढंग से किया गया? प्लूटो, गणतंत्र, अरस्तु, राजनीति, पंडित जवाहरलाल नेहरू, हिंद स्वराज का और Karl Marx Das Kapital. C number हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू, हिंद स्वराज। भारत में फेडरेशन कप का संबंध किस खेल के साथ है? हॉकी, फुटबॉल, बास्केटबॉल, बैडमिंटन। तो ए नंबर हो जाएगा हॉकी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुब्रतो कप का संबंध किस खेल से है? हॉकी, फुटबॉल, बास्केटबॉल, बैडमिंटन। तो हो जाएगा फुटबॉल। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिजी की राजधानी कौन सी है? सूबा, पोर्ट लुइस और किंगस्टन और पारामारिबो। ए नंबर हो जाएगा सुबो। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य को ईश्वर का अपना देश गॉड्स ओन कंट्री कहते हैं? ए नंबर केरल, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, गोवा। तो केरल हो जाएगा।
विश्व आर्थिक मंच के अनुसार सबसे अधिक प्रतियोगिता देश कौन सा है? संयुक्त राज्य अमेरिका, इंग्लैंड, यूके, सिंगापुर और स्विट्जरलैंड। सी नंबर हो जाएगा सिंगापुर। संयुक्त राज्य अमेरिका के शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश पाने वाले पाने के लिए प्रत्येक विदेशी छात्र को निम्नलिखित परीक्षाओं में से कौन सी परीक्षा आवश्यक होती है? टी ओ ए एफ और जी आर आई ई और जे एम ए टी और एम टी टी। तो क्या हो जाएगा? T O E F L, A number option. अगला क्वेश्चन, भारत में साइबेरियस सारस सामान्यतः कहाँ से कहाँ देखा जा सकता है? और सांगी सासांगीर पक्षी विहार, रणथंभौर पक्षी विहार और दाचीगाम पार्क और केवल देव गाना। तो डी नंबर हो जाएगा। अगला नेक्स्ट देख लेते हैं। मक्का ऑफ क्रिकेट, क्रिकेट का मक्का किस खेल मैदान को कहा जाता है? Eden Garden, Melbourne cricket ground, Green Park, Lord's. तो डी नंबर हो जाएगा लॉर्ड्स। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, रावल किस खेल में मुख्य किस खेल खेल में बुल्स आई शब्द का प्रयोग किया जाता है? Boxing, basketball, polo, shooting. Shooting में। रावलपिंडी एक, एक्सप्रेस कौन कहलाता है? सचिन तेंदुलकर, शोएब, तो शोएब अख्तर। सार्क सार्क का मुख्य निर्माता कौन था? जिया उर रहमान, जनरल जिया उल हक और राजीव गांधी जयवर्धन। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर जिया उर रहमान। कितने देश यूएन जनरल असेंबली के सदस्य हैं? एक सौ नब्बे, एक सौ इक्यानवे, एक सौ बानवे, एक सौ तिरानवे, एक सौ तिरानवे। तेलुगु कृषि अमुख्यमाल्यता का लेखक कौन था? हरिहर हरिहर देवराय, कृष्ण देवराय, मुक्का बुक्का। तो सी नंबर कृष्ण देवराय। और a brief history of times नामक पुस्तक किस वैज्ञानिक ने लिखी? Edward Jenner, Stephen Hawking, J L Baird, Pasteur. तो बी नंबर हो जाएगा स्टीफन हॉकिंग्स।
हाथी की दांत विशाल रूप से बढ़ा हुआ है, कौन सा हिस्सा है? सऊदी कृंतक दांत, ऊपरी रत्नांक, निचला रत्नांक और निचला कृतक। ए नंबर हो जाएगा ऊपरी कृतंक। किसकी कमी के कारण स्कर्वी होता है? Vitamin D, vitamin K, vitamin E, vitamin C. तो ऑप्शन नंबर विटामिन सी। जापान के प्रसिद्ध जहाज निर्माता, जापान के प्रसिद्ध जहाज निर्माता उद्योग कहाँ स्थित है? डेट्रॉइट, पीटर्सबर्ग और Kobe, Las Vegas. C number Kobe. आपके बेस्ट ऑफ लक। आपके जितने क्वेश्चन थे वो सारे क्वेश्चन करा दिए गए हैं, देख सकते हैं। किताबों से लगाव रखिए, मेरा यकीन मानो ज़िंदगी में कभी ठोकर नहीं खानी पड़ेगी। ये आप लोग खासकर ध्यान रखिएगा। और हमारे यहाँ BAHUBALI DEFENCE ACADEMY में देख सकते हैं किस चीज़ की तैयारी कराई जाती है। BAHUBALI DEFENCE ACADEMY में army, MP police, M P S I, B S F, C R P F, C I S F, I T B P, S M rifle, railway, S S C G D, N M, G N M और इन सभी की तैयारी कराई जाती है, जो कि तीन दिन फ्री डेमो दिया जाता है। एक साल में तीस से अधिक सिलेक्शन हो चुके हैं, जिसमें ज्वाइन करने के लिए अगले आप भी हो सकते हैं। और हमारे यहाँ जो सुविधाएं हैं, प्रत्येक बैच में पचास विद्यार्थी हैं, अनुभवी शिक्षकों द्वारा अध्यापन किया जाता है। साप्ताहिक टेस्ट प्रणाली, कमजोर विद्यार्थियों के लिए स्पेशल क्लासेस, आर्मी और फिजिकल और रिटर्न क्लासेस की सुविधाएं दी गई है। हॉस्टल सुविधा उपलब्ध है। गर्ल्स कॉलेज के सामने, उत्तरी करौंदिया, सीधी, मध्य प्रदेश। अगर आप भी तैयारी करना चाहते हैं और इच्छुक है तैयारी करने के लिए, तो अभी ये मेरे स्क्रीन पर नंबर है, मेरे नंबर पर आप अभी जल्द से जल्द आप संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको कहीं भी किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत होगी तो आप बेझिझक आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको कहीं से कोई भी दिक्कत हो तो आप बेझिझक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, अगर आपको कोई दिक्कत है तो। इसी बात पर जय हिंद, जय भारत।